Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे सेवन्थ क्लास का चैप्टर नंबर टू खनिज एवं ऊर्जा संसाधन। आप लोग st grade की तैयारी करें चाहे 1st grade की तैयारी करें, राजस्थान का इतिहास भूगोल आपको पढ़ना होगा, तो हम वही कर रहे हैं, बिल्कुल सही दिशा में कार्य कर रहे हैं। ठीक है, तो आप लोग मन लगाकर इन चैप्टर्स को पढ़िए। हमें पता चल चुका है, आप लोगों ने भी न्यूज़ देखी होगी कि दस हजार के समथिंग जो है st grade की जो वैकेंसी आएंगी और छह हजार तक के लगभग आपकी 1st grade की वैकेंसी आ रही है। तो सभी लोगों ने देख लिया होगा अपना जो मैंने वीडियो डाला था कि कौन-कौन बच्चे 2nd grade का एग्जाम दे सकते हैं। जिनका भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सही नहीं बैठे उनको 1st grade के लिए तैयारी के लिए जुट जाना है, तो उसके लिए भी आपको ये पढ़ना होगा। ठीक है, तो इस चीज से तो आप नहीं बच पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। खनिज एवं ऊर्जा संसाधन सेवन्थ क्लास का सेकंड चैप्टर। प्राकृतिक संसाधनों में खनिज संसाधन महत्वपूर्ण है। राजस्थान में विभिन्न प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। दैनिक उपयोग में आने वाले अनेक वस्तुएं खनिजों से प्राप्त उत्पादों से निर्मित होती है। औद्योगिक विकास के लिए खनिजों की उपलब्धता महत्वपूर्ण होती है। तो दैनिक जीवन में हम खनिजों का उपयोग करते हैं। खनिज, खनिज का अर्थ क्या है? तो देखिए अर्थ जानिए कि खनिज जो है एक निश्चित रासायनिक संगठन वाला भौतिक पदार्थ होता है। क्या होता है यह? यह एक निश्चित रासायनिक संगठन वाला भौतिक पदार्थ होता है जिन्हें हम खानों से खोदकर निकालते हैं। तो सीसा, जस्ता, चूना पत्थर, अभ्रक, कोयला, तांबा, लोहा, खनिज तेल, ये सभी क्या हैं? खनिज हैं। ठीक है, खनिजों के प्रकार। खनिज तीन प्रकार के होते हैं, धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज और ऊर्जा खनिज। तो नाम से ही पता लग रहा है, जिन खनिजों में धातु मिलेगा वो धात्विक खनिज, जिनमें नहीं मिलेगा वो अधात्विक खनिज, और जिन खनिजों से हमें ऊर्जा मिलेगी तो वो ऊर्जा खनिज। धात्विक खनिज, जिन खनिजों में धातु की मात्रा पाई जाती है उन्हें धात्विक खनिज कहते हैं। इन खनिजों को क्या करते हैं? गलाकर हम उपयोग में लेते हैं। ये कठोर होते हैं तथा इनमें चमक भी होती है। ठीक है, याद रखिएगा, धात्विक खनिज कठोर होते हैं और इनमें धातु की मात्रा पाई जाती है। अधात्विक खनिज, जिन खनिजों में धातु की मात्रा नहीं पाई जाती उन्हें कहते हैं अधात्विक खनिज। ये प्रकृति में जैसे मिलते हैं हम वैसे ही इनको यूज कर लेते हैं, अर्थात इनमें चेंज नहीं किया जाता है। और धात्विक खनिजों को हमने बताया था कि इनको गलाकर हम उपयोग में लेते हैं। थर्ड है ऊर्जा खनिज। जिन खनिजों से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है उन्हें ऊर्जा खनिज कहते हैं, जैसे कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस।
तो देखिए तालिका 2.1 में धात्विक खनिज कौन से होते हैं? लोह अयस्क, मैंगनीज, सीसा जस्ता, चांदी, तांबा। तो इनको हम गलाकर उपयोग में लेते हैं। अधात्विक जिनमें धातु नहीं होती, चूना पत्थर है, जिप्सम है, संगमरमर है, अभ्रक है, रॉक फॉस्फेट, घिया पत्थर, नमक, बलुआ पत्थर, इनको एज इट इज यूज कर लिया जाता है, इनमें परिवर्तन नहीं किया जाता। ऊर्जा खनिज है कोयला, खनिज तेल और प्राकृतिक गैस, जिनसे हमें क्या मिलती है? ऊर्जा मिलती है। राजस्थान का बोलेस्टोनाइट, जस्पर, सीसा, जस्ता इत्यादि खनिजों में एकाधिकार है। तो सिक्स क्लास में हमने ये लाइन पढ़ी थी और एग्जाम में कई बार पूछा गया है जस्पर के बारे में, ठीक है। तो राजस्थान का बोलेस्टोनाइट, जस्पर, सीसा, जस्ता इत्यादि खनिजों में एकाधिकार है। कैसे पूछा जाता है इसका क्वेश्चन? चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, बोलेस्टोनाइट, जस्पर, सीसा, जस्ता, और देखिए एक और दे दिया जाए, ठीक है, जैसे चांदी दे दिया जाए और पूछा जाए कि इन चारों में से राजस्थान का खनिजों में एकाधिकार किस पर नहीं है, तो आंसर क्या रहेगा? चांदी। संगमरमर, ग्रेनाइट, कोटा स्टोन, बलुआ पत्थर, चांदी, जिप्सम, रॉक फॉस्फेट, कैल्साइट, बालक्ले, घिया पत्थर और तांबा के उत्पादन में भी राजस्थान अग्रणी है। खनिजों की उपलब्धता और उत्पादन में राजस्थान का अरावली पर्वतमाला क्षेत्र सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। देश का अधिकांश सीसा जस्ता राजस्थान में उत्पादित होता है। तो सीसा जस्ता में एकाधिकार है तो राजस्थान में ही उत्पादित होता है। इसके उप उत्पाद के रूप में चांदी, कैडमियम भी प्राप्त होता है। देवारी उदयपुर में जस्ता शोधक संयंत्र है तथा चंदेरिया चित्तौड़गढ़ में सीसा जस्ता शोधक संयंत्र स्थापित है। तो ये दोनों लाइनें जो है इंपॉर्टेंट है कि जो जस्ता शोधक संयंत्र है वो कहाँ है? देवारी उदयपुर में, और सीसा जस्ता शोधक संयंत्र जो है वह चित्तौड़गढ़ चंदेरिया में है। उसके बाद एक और तालिका दी हुई है जिसमें खनिजों के नाम है और दूसरी तरफ है उनके जिले। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए खनिजों के नाम में है सीसा जस्ता, तो यह उदयपुर, जावर में, भीलवाड़ा और राजसमंद में, और इसका उपयोग किया जाता है सीसा जस्ता का अम्ल बैटरी, सुरक्षा उपकरण, बर्तन, सौंदर्य प्रसाधन और रंग उद्योग में। तो इस उपयोग को तो आप एक बार पढ़ेंगे आपको वैसे ही पता चल जाएगा, लेकिन याद रखना है आपको खनिज का नाम सीसा जस्ता और यह किस जिले में है? उदयपुर, जावर, भीलवाड़ा और राजसमंद में। सेकंड में है तांबा। तांबा जो सभी जानते हैं झुंझुनू खेतड़ी में, अलवर में और सीकर में। तांबे का उपयोग करते हैं बर्तन बनाने में और विद्युत तार उपकरण में।
थर्ड है लोह अयस्क जयपुर, सीकर और झुंझुनू में। लोहे का उपयोग करते हैं मशीनरी, रेलवे पटरी, भवन निर्माण में, ठीक है। उपयोग एक बार आप इनको रीड करेंगे तो आपको वैसे ही याद हो जाएगी कि लोहा देखिए कहाँ कहाँ लगता है, मशीनों में लगता है, रेलवे पटरी पर लगता है, भवन का निर्माण करते हैं तब भी यूज किया जाता है। नेक्स्ट है चांदी। चांदी उदयपुर राजसमंद में है। चांदी से देखो आभूषण बनाए जाते हैं, सिक्के बनाए जाते हैं, ठीक है, सजावटी वस्तुएं बनाई जाती हैं। तो अभी तक सीसा जस्ता का उपयोग ही आपको याद रखना है, बाकी तो बिल्कुल सामान्य सी बातें हैं जो कि हम रोज में यूज करते हैं, तो वो चीजें हमें याद रहती हैं। सीसा जस्ता का उपयोग अम्ल बैटरी, सुरक्षा उपकरण, बर्तन बर्तन, सौंदर्य प्रसाधन और रंग उद्योग में। उसके बाद है जिप्सम। जिप्सम का उपयोग बीकानेर, नागौर, श्रीगंगानगर, बाड़मेर और जैसलमेर में, ठीक है। रासायनिक उर्वरक, प्लास्टिक ऑफ पेरिस और सीमेंट, सीमेंट बनाने में जिप्सम, ठीक है, चूना पत्थर इसका यूज करते हैं, तो जिप्सम का यूज हम सीमेंट बनाने में करते हैं। रॉक फॉस्फेट उदयपुर, जैसलमेर, बांसवाड़ा और जयपुर, तो यह भी रासायनिक उर्वरक में। नेक्स्ट है अभ्रक। तो अभ्रक के लिए भीलवाड़ा को जाना जाता है, ठीक है, भीलवाड़ा को अभ्रक नगरी भी कहा जाता है। अजमेर, जयपुर, भीलवाड़ा के साथ अजमेर और जयपुर में भी अभ्रक मिलता है और अभ्रक का यूज करते हैं विद्युत उद्योग में, सजावट में और दर्पण में। उसके बाद है बोलेस्टोनाइट, जिसमें फर्स्ट नंबर पर है राजस्थान, सिरोही और अजमेर में सर्वाधिक है। सिरेमिक उद्योग में, कागज उद्योग में और रंग उद्योग में वोलेस्टोनाइट का यूज करते हैं। अब इस पूरे चार्ट में आपको क्या याद रखना है, आपको याद ये खनिज रखने हैं, उनके जिले रखने हैं और उपयोग में केवल याद रखिएगा सीसा जस्ता का कि अम्ल बैटरी बनाने में, सुरक्षा उपकरण में और सौंदर्य प्रसाधन और रंग उद्योग में। बाकी आपको सभी याद रहेंगे। जिप्सम का आप सीमेंट को याद रखिएगा सीमेंट बनाने में, और वोलेस्टोनाइट का याद रखिएगा सिरेमिक उद्योग, कागज उद्योग और रंग उद्योग में, ठीक है। ये चार्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नाइन्थ है संगमरमर। संगमरमर जिसके लिए नागौर को जाना जाता है। इसके अलावा राजसमंद, उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, सिरोही और कोटा में भी संगमरमर मिलता है। अलग-अलग रंग का संगमरमर मिलता है इन जगहों पर। तो संगमरमर का यूज हम करते हैं भवन का निर्माण में, मूर्ति निर्माण में और कलाकृतियों में। चूना पत्थर, जिस तरीके जिप्सम और चूना पत्थर दोनों का यूज सीमेंट बनाने में करते हैं, यह चित्तौड़गढ़, सिरोही, कोटा और उदयपुर में। नेक्स्ट है ग्रेनाइट। ग्रेनाइट के लिए जालोर, जालोर जाना जाता है विशेषकर जैसलमेर, पाली और सिरोही में भी ग्रेनाइट मिलता है। इसका निर्माण भी भवन निर्माण और मूर्ति निर्माण में करते हैं। उसके बाद इसी जो चार्ट है इसी को इस मैप में दिखाया गया है कि खनिज कहाँ कहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए हमने चार्ट के थ्रू देख लिया है।
तो जो जिले हैं वो आप लोग याद रखिएगा कि कौन सा जिला जो है मैप में कहाँ है, तो थोड़ा सा आइडिया लग जाता है कि कौन सा खनिज हमें कहाँ मिलेगा। ठीक है, जैसे या, यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा, जिसको मैप याद नहीं है, मैप को तो बहुत अच्छे से रट लेना है, क्योंकि ये आपको हिस्ट्री में तो मदद करता ही है, उसके अलावा आपको geography में बहुत ज्यादा इसमें हेल्प मिलती है। ठीक है, पता होना चाहिए टोंक जो है वो कहाँ है, टोंक के पास में अजमेर है, ठीक है, उसके बाद टोंक के पास में ही जयपुर है, यहाँ दौसा है, सवाई माधोपुर है, बूंदी है, टोंक के से टच होता है भीलवाड़ा। इस तरीके से आपको ये जो जिले हैं सभी याद रहने चाहिए। ऊर्जा संसाधन, ऊर्जा संसाधन को हम दो भागों में बांटते हैं, परंपरागत ऊर्जा संसाधन, परंपरागत यानी कि पुराने पुराने, ठीक है, और जो एक बार यूज करने पर समाप्त हो जाते हैं, ठीक है, इनको हम अनवीकरणीय ऊर्जा संसाधन भी कहते हैं, जिनका नवीनीकरण न हो पाए। नेक्स्ट है गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन, ऐसे संसाधन जो क्या है परंपरागत ऊर्जा संसाधन नहीं है, ठीक है, और जिनका उपयोग जो है हम बार-बार कर सकते हैं। इसका मतलब ये क्या हुए, नवीनकरणीय ऊर्जा संसाधन हुए, क्योंकि हम इसको नया बना सकते हैं। ऊर्जा के परंपरागत संसाधनों में कोयला, खनिज तेल और प्राकृतिक गैस इत्यादि आते हैं। तो देखिए जो कोयला है हमने एक बार यूज किया वो समाप्त हो गया, खनिज तेल यूज किया समाप्त हो गया, हम दोबारा उसे यूज में नहीं ले सकते। इसी तरीके से प्राकृतिक गैस, तो ये परंपरागत ऊर्जा संसाधन हुए, इनका हम नवीनीकरण नहीं कर सकते, ये एक बार उपयोग में लेने पर सदा के लिए समाप्त हो जाते हैं। तो इसी का अपोजिट है ऊर्जा के गैर परंपरागत संसाधन। अब परमाणु ऊर्जा का हम जितना यूज कर सकें, पवन ऊर्जा, पवन से यानी हवा से, वायु से, तो जिस जितना हम यूज कर सकते हैं समाप्त नहीं होगी, सौर ऊर्जा नहीं होगी, बायोमास भी नहीं होगा, इनका उपयोग बार-बार किया जा सकता है। ऊर्जा के परंपरागत संसाधन में देखिए सबसे पहले है कोयला। कोयला चार प्रकार का होता है। ये पूरा पैराग्राफ जो है कोयला से रिलेटेड, इसमें एक एक शब्द जो है वह इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें अंडरलाइन मैंने इसलिए नहीं किया है क्योंकि इसमें कुछ भी छोड़ना ही नहीं है। ये क्या है, कोयले की खान। कोयला चार प्रकार का होता है, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। एंथ्रेसाइट कोयला उत्तम किस्म का कोयला होता है, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है। कोयले के चार प्रकारों को याद रखना है, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट, जिसमें एंथ्रेसाइट जो है वह उत्तम प्रकार का होता है और पीट जो है वह निम्न प्रकार का होता है, ठीक है। और राजस्थान में कौन सा कोयला पाया जाता है, लिग्नाइट कोयला पाया जाता है। यह कोयला पलाना में, बरसिंगसर बीकानेर में, ठीक है, पलाना बरसिंगसर बीकानेर में है।
कपूरडी बाड़मेर में, मेड़ता रोड नागौर में और जैसलमेर में मिलता है। तो पश्चिमी साइड में हमें कोयला जो है बहुतायत मिलता है। कोयला पलाना बरसिंगर बीकानेर में, कपूरडी बाड़मेर में, मेड़ता रोड नागौर और जैसलमेर में। राजस्थान का पहला super thermal power station Suratgarh Shri Ganganagar में है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है। कोटा, कालीसिंध, झालावाड़, झबड़ा, बारा में कोयले पर अधिकाधिक ताप विद्युत संयंत्र हैं। और देखिए बाड़मेर के जो गिरल में लिग्नाइट आधारित ताप विद्युत संयंत्र है। इसको तो आपको भूलना नहीं है कि राजस्थान का सबसे पहला super thermal power station Suratgarh Shri Ganganagar में है। नेक्स्ट देखिए खनिज तेल और प्राकृतिक gas, Jaisalmer basin, Barmer Sanchore basin, Bikaner Nagaur basin में खनिज तेल पाया जाता है। तो ये भी राजस्थान के पश्चिमी साइड में खनिज तेल प्राकृतिक गैस मिलेगा। ये है बाड़मेर रिफाइनरी। घोटारू, कमलीताल, तनोट, मनिहारी टिब्बा, रामगढ़, राजेश्वरी, डांडेवाला आदि में प्राकृतिक गैस के भंडार पाए जाते हैं, जहां सादेवाला जैसलमेर में है, बागेवाला बीकानेर में है, ऐश्वर्या मंगला बाड़मेर में है, खनिज तेल यहाँ पाया जाता है। जैसलमेर में रामगढ़, बारा में अंता, धौलपुर में प्राकृतिक गैस आधारित विद्युत गृह हैं। देखिए इन चीजों को आपको याद ही करना पड़ेगा, इसमें आपकी मैं कोई भी इस तरीके से हेल्प नहीं कर पाऊंगी, इनको तो आपको रटना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से ऐसा कभी नहीं हुआ है कि एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आया हो। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग याद रखिएगा। खनिज तेल घोटारू, कमलीताल, तनोट, मनिहारी टिब्बा, रामगढ़, राजेश्वरी, डांडेवाला में और जैसलमेर के सादेवाला में, बीकानेर के बागेवाला में, बाड़मेर के ऐश्वर्या मंगला में। नेक्स्ट है जल विद्युत। जल विद्युत का ऊर्जा संसाधन में प्रमुख स्थान है। राजस्थान में चंबल नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत गांधी सागर बांध और राणा प्रताप सागर, इनसे जल विद्युत उत्पन्न की जाती है। तो जल विद्युत कैसे उत्पन्न की जाती है? बांध बनाया जाता है, बहुत स्पीड से ये जो पानी गिर रहा है यहाँ पर जल विद्युत पैदा की जाती है। बांसवाड़ा जिले में माही बजाज सागर परियोजना से भी जल विद्युत प्राप्त हो रही है। तो दो याद रखने हैं, चंबल नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत गांधी सागर और राणा प्रताप सागर से, और बांसवाड़ा में माही बजाज सागर परियोजना से जल विद्युत प्राप्त हो रही है। कुछ बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं से भी राजस्थान को विद्युत उत्पादन में हिस्सा प्राप्त हो रहा है, जैसे भाखड़ा नांगल और ब्यास परियोजना।
नेक्स्ट है ऊर्जा के गैर परंपरागत साधन। तो हमने अभी तक ऊर्जा के परंपरागत साधनों को जाना, अब हम देखते हैं ऊर्जा के गैर परंपरागत साधन जो कि कभी समाप्त नहीं होते। परमाणु ऊर्जा, रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र देश का दूसरा परमाणु विद्युत संयंत्र है जो चित्तौड़गढ़ जिले के रावत भाटा में स्थित है। तो बस इतना ही याद रखना है कि परमाणु ऊर्जा रावत भाटा चित्तौड़गढ़ जिला। पवन ऊर्जा राजस्थान का भौतिक स्वरूप एवं जलवायु पवन ऊर्जा के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। वर्तमान में जैसलमेर, प्रतापगढ़, जोधपुर और बाड़मेर जिलों में पवन आधारित विद्युत गृह स्थापित हैं। ठीक है, तो जैसलमेर, जोधपुर और बाड़मेर को तो आप याद रखते हैं, प्रतापगढ़ को विशेष तौर पर भूलिएगा नहीं, पवन ऊर्जा के लिए जाना जाता है। जैसलमेर, प्रतापगढ़, जोधपुर और बाड़मेर, यहाँ पवन आधारित विद्युत गृह स्थापित हैं। तो ये देखिए पवन चक्की और ये चित्तौड़गढ़ में रावत भाटा परमाणु केंद्र। थर्ड है बायोगैस। राजस्थान में पशुपालन मुख्य व्यवसाय होने के कारण, तो पशुपालन मुख्य व्यवसाय है, इसके कारण बायोगैस संयंत्र लगाए गए हैं। उदयपुर, जयपुर सहित अनेक जिलों में छोटे-छोटे बायोगैस संयंत्र स्थापित किए गए हैं। राजस्थान सरकार द्वारा बायोगैस संयंत्र स्थापित करने हेतु अनुदान भी दिया जाता है। इसका उपयोग घरेलू ऊर्जा के रूप में हो रहा है। तो बायोगैस का यूज हम किसमें करते हैं? घरेलू ऊर्जा में। नेक्स्ट है सौर ऊर्जा। राजस्थान एक गर्म प्रदेश है, अतः सौर ऊर्जा का अधिकतम उपयोग संभव है। इससे सौर ऊर्जा उत्पादन की संभावना बढ़ जाती है। सौर ऊर्जा का उपयोग ऊर्जा संयंत्र, street light, solar cooker, water heaters आदि में किया जाता है। राज्य सरकार द्वारा सौर ऊर्जा चलित छत सौर ऊर्जा संयंत्रों एवं घरेलू उपकरणों पर वित्तीय सहायता देकर इनके उपयोग को बढ़ावा दिया जा रहा है। भादला जोधपुर में देश का सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित किया गया है। तो सौर ऊर्जा तो आप जानते ही हैं, जो सनलाइट से ऊर्जा मिलती है तो उसका उपयोग जो है वह किस किस काम में किया जाता है? सोलर कुकर में किया जाता है, लाइट में किया जाता है, वाटर हीटर्स में किया जाता है। ठीक है, और सबसे बड़ा देश का देश का सबसे बड़ा सोलर पार्क कहाँ है? भादला जोधपुर में। ये देखिए क्या है, बायोगैस संयंत्र है जिसका उपयोग हम घरेलू कार्यों में करते हैं, और ये है सोलर पैनल। तो आजकल तो सभी घरों में लगाए जाते हैं जिससे कि लाइट की व्यवस्था बनी रहे। हमारे पास खनिज संसाधन और परंपरागत ऊर्जा संसाधन सीमित मात्रा में उपलब्ध हैं। लाखों वर्षों की भूगर्भिक प्रक्रिया द्वारा खनिज बनते हैं। हमें खनिजों के अनियमित दोहन पर नियंत्रण करना चाहिए। ऊर्जा के उपयोग में सावधानी बरतनी चाहिए, इसके अपव्यय को रोकना चाहिए। तो जो ऊर्जा के परंपरागत साधन हैं वो क्या हो रहे हैं, धीरे धीरे खत्म हो रहे हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, इनका ओवर यूज नहीं करना चाहिए, वेस्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। इन ऊर्जा के उपयोग में सावधानी बरतनी चाहिए। चलिए चैप्टर होता है कंप्लीट। शब्दावली है, सौर ऊर्जा का अर्थ है सूर्य से प्राप्त ऊर्जा। अयस्क का अर्थ है प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला पदार्थ जिसमें धातु प्राप्त की जा सकती है। तो खनिज का अर्थ जो कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको, और अयस्क का अर्थ, इन दोनों का अर्थ आप याद रखिएगा। प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला पदार्थ जिसमें धातु प्राप्त की जा सकती है उसे कहते हैं अयस्क। और खनिज किसे कहते हैं? रासायनिक संगठन वाला वह भौतिक पदार्थ जिससे कि हम खोदकर निकालते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम अभ्यास प्रश्न। हर बार हम अभ्यास प्रश्न जरूर करते हैं जिससे पता लगता है कि कितने अच्छे तरीके से हमने चैप्टर को रीड किया है। धात्विक खनिज समूह की पहचान कीजिए। तो अब तो आप फटाफट से बता पाएंगे। सीसा, तांबा, लोहा, सीसा, संगमरमर, जिप्सम, तांबा, मैंगनीज, चूना पत्थर, ग्रेनाइट, तांबा, अभ्रक। तो इसमें से क्या ढूंढना है आपको? धात्विक खनिज समूह जिसमें धातु की मात्रा पाई जाती है। क्या सीसा में, तांबा में, लोहा में धातु पाया जाता है? सोचिए आप फटाफट से। तो देखिए जो संगमरमर है वह तो अधात्विक खनिज हो गया, ग्रेनाइट भी हो गया, ठीक है। यहाँ सी ऑप्शन जो है इसमें चूना पत्थर हो गया। तो आंसर क्या रहेगा? ए ऑप्शन, सीसा, तांबा और लोहा। चंदेरिया सीसा जस्ता जोधक यंत्र किस जिले में स्थापित है? तो इसका आंसर देना है आपको। चित्तौड़गढ़, जयपुर, जैसलमेर और नागौर। बहुत ही आसान सा प्रश्न है, अभी ही हमने पढ़ा है। चंदेरिया सीसा जस्ता शोधक यंत्र किस जिले में स्थापित है? तो ये क्वेश्चन जो है वो आपको याद हो जाएगा यदि आप इसका क्वेश्चन का आंसर ढूंढेंगे। डैश प्रकार का कोयला श्रेष्ठ है। तो हमने देखा था कि एंथ्रेसाइट प्रकार का कोयला जो है वो उत्तम प्रकार का कोयला होता है। ऊर्जा के परंपरागत साधन कौन से हैं? तो परंपरागत कौन से हैं? जिनका उपयोग करते हैं हम एक बार और फिर वो समाप्त हो जाते हैं, ठीक है। तो क्या होगा इसका आंसर? तो देखिए क्या याद किया था हमने, शायद कोल, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ठीक है, ये परंपरागत साधन होते हैं। ऊर्जा के गैर परंपरागत साधनों के नाम लिखिए, दो धात्विक खनिजों के नाम बताइए और उनके संबंधित जिले भी लिखिए। तो ये काम जो है वो किसका है? आप लोगों का है। और आप लोग वापस जाकर वीडियो को देखना और इन क्वेश्चन का आंसर जरूर देखना, इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। जैसे ही आप इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढेंगे आपको वही याद हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.